Uttar Pradesh में दो चरणों के मतदान हो चुके हैं और वो शांतिपूर्वक बाकायदा चुनाव हो चुके हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको बता दें कि अगर चुनाव अच्छे से शांतिपूर्वक हो रहे हैं, लेकिन नेता लोग कैसे चुप रह सकते हैं? नेता लोगों को तो अपना सिलसिला जारी रखना है, एक दूसरे पर तंज कसने का, कभी आरोप लगाने का, तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कुछ नेता ऐसा करते हैं कि आप सोच नहीं सकते, कभी-कभी उनके धमकी भरे बयान सामने आ जाते हैं। एक ऐसे ही नेता है भाजपा के विधायक, वो हैदराबाद के नेता है, उनका नाम है टी राजा सिंह। टी राजा सिंह का बयान काफी ज्यादा चौंकाने वाला बयान था। टी राजा सिंह ने क्या कहा जरा आपको ये बताते हैं। टी राजा सिंह ये कहते हैं कि दो चरणों के मतदान हो चुके हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में अगर वोट देना है किसी को तो वो देना है योगी आदित्यनाथ को। योगी आदित्यनाथ के लिए हित में बोलते नजर आए, लेकिन एक जो सबसे बड़ा शब्द उन्होंने भारी भरकम शब्द का इस्तेमाल किया वो था कि अगर आपने उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ को वोट नहीं दिया तो हजारों बुलडोजर की तैयारी हो चुकी है, हमने मंगवा लिया है। इसे एक धमकी भरा बयान समझा जा सकता है, क्योंकि टी राजा सिंह ने जिस तरीके से बोला है कि हजारों बुलडोजर मंगवा लिया है, तो इसका मतलब यह है कि जनता से जबरदस्ती वोट मांगे जा रहे हैं। उसके बाद वो वहीं नहीं रुके, इसका मतलब तो आपको समझ आ गया होगा। उन्होंने साफ ये कहा कि उत्तर प्रदेश में रहना है तो योगी योगी कहना है। मतलब उन्होंने साफ कह दिया है कि अगर आपको जनता को उत्तर प्रदेश में रहना है तो आपको सिर्फ सिर्फ और सिर्फ योगी आदित्यनाथ को ही वोट देना होगा, योगी आदित्यनाथ को ही भारी मतों से जिताना होगा। उन्होंने कहा कि सिर्फ और सिर्फ योगी आदित्यनाथ को ही वोट देना है। मतलब ये कहें कि ठीक है, भाजपा के वो नेता है तो ठीक है, वो नेता अपने हित में, पार्टी के हित में ही बोलते नजर आएंगे, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने इस शब्द का इस्तेमाल किया, ये हित में कम, धमकी ज्यादा नजर आ रही है। लेकिन छोड़िए, जाने दीजिए, धमकी से भी ज्यादा कहीं ये, ये कहे कि जिस तरीके से उन्होंने बयान दिया, इससे कहीं ना कहीं भाजपा को एक हार का सामना भी करना पड़ सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, क्योंकि वो जिस तरीके वो तो वोट मांगने की अपील कर रहे हैं, लेकिन उनका जो वोट मांगने का तरीका है, अपील करने का तरीका है, वो वाकई बहुत ज्यादा गलत है। क्योंकि जिस तरीके से वो वोट मांग रहे हैं उस तरीके से भाजपा को एक हार का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि आप जनता से जबरदस्ती नहीं कर सकते, आप जनता को डरा नहीं सकते, जनता को आप धमकी नहीं दे सकते। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने इस शब्द का इस्तेमाल किया है कि बुलडोजर मंगवा लिया है, तो यहाँ पर जनता के लिए एक धमकी दी जा रही है। तो आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से टी राजा सिंह का हैदराबाद के जो भाजपा के नेता है, इनका जो ये बयान है, इस तरीके से क्या भाजपा को हार का सामना करना पड़ सकता है, या टी राजा सिंह की वजह से उत्तर प्रदेश की जनता डर के मारे योगी आदित्यनाथ को ही वोट देगी? आपकी क्या राय इस खबर को लेकर हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ज्यादा अपडेट्स के लिए फॉलो करें outhum news. धन्यवाद।